नमस्कार, मैं डॉक्टर रंजिना वेकन, सीनिय कंसल्टन गानेकॉलोजिस्ट मनिपाल हॉस्पिटल्स काजियाबाद आज हम बात करेंगे एक बहुत कॉमन डिसॉडर की PCOS PCOS याने पॉलेसिस्टिक ओवेरिन सिंड्रोम इसमें क्या होता है? इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जैसे अनियमित महावारी, वेट गेन, हिर्सोटिजम, एकने और थोड़ा सा स्किन पिग्मेंटेशन आखिर PCOS हमें होता क्यूं है? इसकी बहुत साधरन सी वज़ा है हमारे वेट गेन होना, हॉर्मोन इंबालन्स होना, इंसलिन रिजिस्टन्स होना, कुछ जेनेटेक्स PCOS हलाकी बहुत मुश्किल समस्या लगती है लेकिन ये क्योरेबल भी है इसका वक्त पे इलाज ज़रूर कराएं, क्योंकि यदि ये लॉंग वक्त टाइन टक रहती है और इसको इलाज ना कराएं तो आपको आगी चलके डाबिटीज और हैपरटेंशन जैसी समस्या भी हो सकती है साथ में यंग एज में ये इनफर्टिलिटी को भी बढ़ावा देता है इसलिए वक्त पे अपने डॉक्टर के पास जाएं आपके डॉक्तर आखिर क्या करेंगे वह आपके कुछ ब्लड टेस्ट कराएंगे और अल्ट्रसॉन कराएंगे ब्लड टेस्ट में हम देखते हैं कि आपके हॉर्मोन बैलन्स कैसा है यानि कि अंड्रोजन लेवल्स बड़े हुए हैं कि नहीं बड़े हुए साथ में कुछ और चीज़ें भी हर प्रेशन्ट को सिमिलर समस्याय नहीं होती इसलिए आप स्वेम की डाइग्नोसिस ना करें PCOS इतना मुश्कित भी नहीं है घर पे कुछ चीज़ों का ध्यान रखें जिससे आप PCOS से बच सकें जैसे कि उचित खानबान, बैलन्स टाइट हो, लाइफ स्टाइल अच्छा हो, यानि कि सेडेंटरी ना हो आप अक्टिव रहें, एक्सरसाइस करें, योगा करें, मेडिटेशन करें, स्ट्रेस बस्टिंग अक्टिविटीज अवश्य कराते रहें ताकि वक्त से पहले भी पक्वी जा सकें, धन्यवाद.